मल्टिप्लेक्स की शकल में जिसमें तीन स्क्रीन्स होंगी खुला है तो हम सब खुश हैं फिल्मेकर्स और आर्टिस्ट ही नहीं जो फिल्म लवर्स हैं कश्मीर के जरनल पब्लिक है उसमें भी बहुत सारे लोग खुश हैं और ज्यादतर जो खुश हैं वो हमारा यूथ है मैं अपने एक्सपिरिस बताऊंगा कि जब हमने जब जब अपने फिल्म फेस्टिवल किये तो यूथ की एक बहुत बड़ी तादाद वहां आती थी फिल्में देखने के लिए और एंजॉई करते थे यूथ ही नहीं हमारे मिडल एजड लोग या ओल एजड लोग जिन्हों ने अपने जमाने में अपनी जवानी में सिनमा हौल में फिल्में देखी थी 89 से पहले तो वो भी आते थे तो ये सिनमा हौल का खुलना हम सब के लिए खासकर आर्टिस्टों और फिल्मेकर्स के लिए बहुत अच्छी बात है इसे फाइदा ये होगा कि कश्मीर में दोबारा से एक फिल्म का माहौल पैदा होगा एक वक्त था 60s 70s और मिड एटीज तक जब कश्मीर में बहुत ज़ज़ा शूटिंग्स हुआ करती थी और खासकर जो हिंदी फिल्में हैं उन में मुस्टली कुछ पॉर्शन जो था उन फिल्मों का कश्मीर में फिल्माया जाता था एक वाइदा हो सकता है जब यहां की फिल्मों के लिए रेज दिखाए जाए तो एक इंडस्ट्री ग्रो हो सकती है क्योंकि अभी हम अपना पैसा लगाते हैं फिल्म बनाते हैं और हमें उसको दिखाने का मौका नहीं मिलता